हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका EXAM NEWS BY-JK में। तो दोस्तों covid-19 को देखते हुए, covid-19 के जो केस बढ़ रहे हैं, Corona का जो कहर हो रहा है, इसको देखते हुए बिहार सरकार के द्वारा दोस्तों न्यू गाइडलाइन जो है जारी कर दिया गया है और उसके तहत क्या-क्या जो है 5 अप्रैल से बिहार में बंद रहने वाला है, क्या-क्या चीज़ जो है कब तक बंद रहेगा, सारा कुछ आप लोग को इस वीडियो में विथ प्रूफ आप लोग को बताया जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों आप लोग वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखेंगे। अगर वीडियो को अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पे अभी तक नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि इसी तरह के न्यू अपडेट आप लोग को इस चैनल के माध्यम से हम पहुंचाते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग देख लेते हैं कि Corona का जो कहर बढ़ रहा है, Corona का जो बढ़ता हुआ कहर है, उसके देखते हुए बिहार सरकार के द्वारा क्या न्यू गाइडलाइन जारी किया गया है और क्या-क्या जो है 5 अप्रैल यानी कि कल से क्या-क्या बंद रहने वाला है, सारा कुछ इस वीडियो में हम लोग डिटेल से बात करेंगे और सारी चीज़ पे डिटेल से चर्चा इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और सारी चीज़ को हम लोग विथ प्रूफ देख लेते हैं इस वीडियो में। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। लाइन जो जारी की गई है बिहार सरकार के द्वारा उसके बारे में हम लोग पूरे डिटेल में जान लेते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं ये पीडीएफ है। पहले आइए इसके सत्यापन के लिए हम देख लेते हैं। नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पे राज सिंह संजीव कुमार सिंघल जो कि पुलिस महानिदेशक बिहार हैं, इनके सिग्नेचर आप देख सकते हैं 3/4/2021। और यहाँ पे देख सकते हैं अरुण कुमार सिंह जो मुख्य सचिव बिहार के हैं, उनके सिग्नेचर की गई है। ज्ञापन संख्या 6/2/2020 34 पटना दिनांक 3/4/2021 को ये बैठक हुई थी और इसमें क्या-क्या निर्णय लिया गया है covid-19 के गाइडलाइंस के खिलाफ, आइए उसके बारे में हम लोग जान लेते हैं। और नया गाइडलाइन अब क्या जारी किया गया है, आइए बिहार सरकार के द्वारा सारा कुछ इस वीडियो में हम लोग देख लेते हैं दोस्तों, और सारे चीज़ को समझ लेंगे कि कौन सा चीज़ जो है कितनी देर तक रहेगी, क्या गाइडलाइन है, सारे गाइडलाइन किस तरह से आप लोग पे लागू करवाया जाएगा, सारा कुछ इसमें डिटेल से बता दिया गया है। तो आइए सारे चीज़ को हम लोग जान लेते हैं इस वीडियो में। तो दोस्तों बोला गया है कि दिनांक 3/4/2021 को आपदा प्रबंध समूह सीएमजी की बैठक में covid-19 के संक्रमण के प्रसार की समीक्षा के क्रम में बिहार राज्य में कोविड संक्रमण के मामलों में अप्रत्याशित वृद्धि को देखते हुए नियंत्रण हेतु विशेष अभियान चलाकर अनुपालन कराए जाने का निर्णय लिया गया है। अब क्या-क्या निर्णय लिया गया है आइए उसके बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। तो दोस्त देख सकते हैं दोस्तों, तो पहला में बोला गया है कि उपर्युक्त संबंध निम्न आदेश का पालन करें। तो सबसे पहले जो आदेश है वो क्या है कि सभी जिला पदाधिकारी एवं जिला पुलिस अधीक्षक अपने अपने क्षेत्र में गृह मंत्रालय भारत सरकार के covid-19 के, नाइनटीन के संक्रमण को नियंत्रण करने हेतु जारी अद्यतन दिशा निर्देश तथा स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय भारत सरकार द्वारा कार्यस्थलों, धार्मिक शॉपिंग मॉल एवं रेस्टोरेंट आदि के संचालक से संबंध में निर्गत अद्यतन मानक संचालन प्रक्रिया का अक्षरश एवं कड़ाई से अनुपालन सुनिश्चित करें। तो धार्मिक स्थलों पे और साथ ही में शॉपिंग मॉल, होटल और रेस्टोरेंट, ये सभी जो संचालक हैं उनके खिलाफ बोला गया है कि आप उनके खिलाफ देख लें, सही तरीका से उनसे बातचीत कर लें। और साथ ही में दोस्तों दूसरा नंबर में यहाँ बताया गया आप लोग को कि भीड़ भाड़ वाले स्थानों यथा फूड कोर्ट जो कि लगाए जाते हैं, जलपान गृह, सब्जी मंडी, बस स्टैंड, रेलवे स्टेशन, रेहाड़ी यानी कि ठेला पे जो बेचा जाता है कुछ सामान आदि पर व्यक्तियों के जमावड़े को नियंत्रण करने हेतु अधिक से अधिक पुलिस बल की प्रतिनियुक्ति सुनिश्चित की जाए। तो यह बोला गया है साफ साफ कि ये सभी जहां भीड़ भाड़ वाली जगह है वहां ज़्यादा से ज़्यादा पुलिस को जो है वहां ज़्यादा से ज़्यादा पुलिस को वहां तैनात करके आप लोग को इस covid-19 के जो गाइडलाइन है उसे पालन करवाने की जो है आदेश सीधे सीधे बिहार सरकार ने दे दिया है। तो देख सकते हैं आप लोग दोस्तों, तो आप लोग को यह तीन तारीख का जो बैठक हुआ था उसमें साफ साफ ये बता दिया गया है। साथ ही में कब से यह है लॉकडाउन ये भी हम लोग देख लेते हैं दोस्तों। तो यहाँ देख सकते हैं पैरा नंबर तीन में कि दिनांक पाँच चार दो हज़ार इक्कीस यानी कि आज ही के दिन से पाँच चार कल के दिन से, सॉरी दोस्तों कल के दिन से यानी कि पाँच चार दो हज़ार इक्कीस से खुलने वाले स्कूल, कॉलेज, कोचिंग क्लासेज अब दिनांक ग्यारह चार दो हज़ार इक्कीस तक बंद रहेंगे। तो यहाँ साफ साफ लिख दिया गया है, साफ साफ बता दिया गया है कि जो स्कूल, कॉलेज और क्लासेज, कोचिंग क्लासेज जितने भी थे जो पाँच चार दो हज़ार इक्कीस को खुलने वाले थे अब वह बंद रहेंगे और ग्यारह चार दो हज़ार इक्कीस तक बंद रहेंगे। कब तक बंद रहेंगे? ग्यारह चार दो हज़ार इक्कीस तक बंद रहेंगे। खुलने का जो है अभी कोई भी डेट जो है नहीं दिया गया है, सिर्फ इतना बताया गया है कि ग्यारह चार दो हज़ार इक्कीस तक आप लोग का जो कोचिंग क्लासेज है सारा जो है बंद रहेगा। बोला गया है कि पूर्व निर्धारित परीक्षाएं, अगर जो पहले से जो निर्धारित परीक्षाएं हैं स्कूल या कॉलेज के द्वारा जो करवा दिया गया है तो प्रबंधक के अनुसार आवश्यकता अनुसार covid-19 प्रोटोकॉल का पालन करते हुए कर सकेंगे। यानी कि अगर जो है पहले से किसी भी स्कूल या कॉलेज की परीक्षा निर्धारित है तो covid-19 का गाइडलाइन को आप पालन करते हुए अपने परीक्षा करवा सकते हैं, ऐसा बताया गया है। लेकिन कोचिंग, कॉलेज और क्लासेज, स्कूल ये सारे बंद रहेंगे ग्यारह तक। नेक्स्ट बताया गया है दोस्तों कि सार्वजनिक स्थलों पर किसी भी प्रकार के आयोजन पर यानी कि सरकारी एवं निजी आयोजन पर रोक जो है दिनांक पाँच चार दो हज़ार इक्कीस से अप्रैल के अंत तक रहेगी। यानी अप्रैल, पूरे अप्रैल महीने तक जो है किसी भी सार्वजनिक स्थलों पर जो है सरकारी या निजी जो आयोजन है उस पर रोक रहेगी अप्रैल महीने के लास्ट तक। तो ये आप देख सकते हैं उक्त रोक विवाह और श्राद्ध एवं अन्य पारिवारिक कार्यक्रमों पर लागू नहीं होंगे। तो दोस्तों ये तो लागू हो गए, लेकिन दो चीज विवाह और श्राद्ध जो बोला गया है कि इसमें यह जो है लागू नहीं होगा, उसके लिए अलग से नियम बनाया गया है। बोला गया है कि श्राद्ध में अगर किसी की मृत्यु हो जाती है और उसके श्राद्ध में आप जा रहे हैं तो आप अधिकतम से अधिक से अधिक पचास लोग जो है जा सकते हैं, और अगर विवाह में जा रहे हैं तो आप लोग ढाई सौ से ज़्यादा लोग जो है विवाह में नहीं जा सकते हैं, यानी कि ढाई लोग से ज़्यादा जो है विवाह में शामिल नहीं हो सकते हैं। ऐसा जो है विवाह और श्राद्ध के लिए प्रोटोकॉल आप लोग को दिया गया है। तो ये दो लोग के, दो चीज़ के लिए, श्राद्ध के लिए और विवाह के लिए प्रतिबंध, प्रतिबंध तो है, लेकिन आप लोग जो है निश्चित संख्या में श्राद्ध में पचास व्यक्ति और जो है शादी विवाह में ढाई सौ आदमी से ज़्यादा आप लोग इकट्ठा नहीं हो सकते हैं। तो ऐसा आप गाइडलाइन जो है आप लोग को बताया गया है। नेक्स्ट अगर देख ले गाइडलाइन के बारे में दोस्तों तो बताया गया है कि सरकारी कार्यालयों में सामान्य आगंतुकों में के प्रवेश पर रोक रहेगी। कार्यालय प्रधान अपने स्वयं विवेक से अपनी कार्यालय का समय एवं कार्यालय में उपस्थित निर्धारित करने के लिए समक्ष रहेंगे। यानी कि जो कार्यालय के जो हेड हैं वह जो है वहाँ पे उपस्थित रहेंगे और ज़्यादा भीड़ भाड़ वहाँ पे नहीं रहेंगे। और यह व्यवस्था जो है 30 अप्रैल तक लागू रहेगी। कब तक दोस्तों? 30 अप्रैल तक, यानी कि पूरा आप कह सकते हैं एक तरह से कि पूरा अप्रैल माह तक जो है लॉकडाउन लगा दिया गया है। तो लॉकडाउन जो दोस्तों लगभग लगभग आप देख सकते हैं कि पूरे अप्रैल माह तक जितने भी देख सकते हैं, दो तीन गाइडलाइन आप देख चुके हैं, पूरे लास्ट महीने तक जो है लगा दिया गया है। साथ ही बोला गया कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट में अधिकतम 50% क्षमता से ज़्यादा किसी भी परिस्थिति में नहीं रहने दिया जाएगा। तो पब्लिक ट्रांसपोर्ट जैसे कि बस हो गया या फिर और जो जो भीड़ भाड़ जिसमें ज़्यादा रहता है उसमें 50 परसेंट, अगर 100 सीट है उसमें तो मात्र 50 व्यक्ति ही बैठ करके उसमें जा सकते हैं। यानी covid-19 का जो दूरी का जो पालन करना है, जो एक फीट दूरी बना करके रखना है, तो इसी के तहत आप लोग को बताया गया है कि 50 परसेंट सवारी ही अपने बस पे चढ़ाएं, ज़्यादा सवारी आप अपने बस पे नहीं चढ़ाएं, किसी भी पब्लिक ट्रांसपोर्ट पर ज़्यादा भीड़ भाड़ न करें। यह व्यवस्था दोस्तों पाँच अप्रैल से पंद्रह अप्रैल तक लागू रहेगी। तो यह जो व्यवस्था कब तक लागू रहेगी? पाँच अप्रैल से, यानी कि कल से यह लागू होने वाली है और पंद्रह अप्रैल तक यह जो व्यवस्था लागू रहेगी। परिवहन विभाग एवं जिला प्रशासन इसके लिए आवश्यक कदम उठाएंगे। तो अगर आप लोग इससे ज़्यादा भीड़ भाड़ इकट्ठा करते हैं तो आप लोग के विरुद्ध जो है कानूनी कार्रवाई भी की जा सकती है। नेक्स्ट दोस्तों बताया गया है आप लोग का जो लास्ट है कि सार्वजनिक स्थलों पर जिला प्रशासन सुनिश्चित करेगा कि कोविड सुरक्षात्मक उपाय यथा मास्क का उपयोग, सामाजिक दूरी इत्यादि सुनिश्चित रहे। तो आप लोग को जो सार्वजनिक स्थल है उस पर जो जिला प्रशासन है उसके द्वारा यह सुनिश्चित किया जाएगा कि आप वहां पे जब भी जाएं तो दूरी बना करके रखें और मास्क मास्क जरूर आप पहन करके जाएं। तो यही जो न्यू प्रोटोकॉल है दोस्तों आप लोग को इस वीडियो में बता दिया गया है सारा चीज़ कि आप लोग के कोचिंग क्लास कब तक बंद रहेंगे, खुलने के अभी कोई भी डेट नहीं दिए गए हैं, साथ ही में शादी विवाह में क्या होगा और साथ ही में सरकारी कार्यालयों बसों में क्या होगा, सारा चीज़ आप लोग को इस वीडियो में हमने बता दिया है। तो यह जो है कल से यानी कि पाँच तारीख से जो है यह जो है सारी प्रक्रिया लागू करवाई जाएगी, सुनिश्चित करवाई जाएगी। तो पाँच अप्रैल से यह जो लॉकडाउन का फेज है यह शुरू होने वाला है दोस्तों। तो यह पाँच तारीख से ये सारे प्रोटोकॉल जो है लागू करने पड़ेंगे। तो दोस्तों अगर आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा दोस्तों, क्योंकि इसी तरह के वीडियो हम अपने चैनल पे लाते रहते हैं। और आप लोग को सारी न्यूज़ जो है, कोई भी अगर स्टूडेंट से रिलेटेड न्यूज़ या फिर हमारे पढ़ाई से रिलेटेड कोई भी न्यूज़ रहती है, यानी कि हमारे स्टूडेंट के लाइफ पे क्या इफेक्ट पड़ने वाला है, तो सारा चीज़ हम आपको इस चैनल पर बताते रहते हैं। तो दोस्तों ये था न्यू गाइडलाइन, तो आप लोग को ये बता दिया गया है covid-19 के जो संक्रमण बढ़ रहे हैं उसके खिलाफ जो ये गाइडलाइन जारी किया गया है बिहार सरकार के द्वारा, तो आप लोग को ये बता दिया गया हो। तो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। चलिए दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।